अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ doctor Sadia Alvi and welcome to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगी। आज हम बात करेंगे pregnancy में केक खाने के हवाले से कि केक का इस्तेमाल करना pregnancy में कैसा है, कौन सी ख़वातीन हैं जो कि केक खा सकती हैं और अगर आप pregnancy में केक इस्तेमाल करती हैं तो कौन सी टाइप का केक खाना आपके लिए सेफ़ है और केक खाने के आपके ऊपर क्या जो इफ़ेक्ट है वो पड़ेंगे। बहुत सारी जो ख़वातीन हैं उनका बहुत ज़्यादा दिल करता है कि वो केक खाएं। सबसे पहले हम इसके उन इफ़ेक्ट्स के बारे में जान लेते हैं। जब आप pregnancy में केक खाती हैं तो आपकी हेल्थ के ऊपर क्या असरात जो वो पड़ते हैं। Pregnancy में जो है वो केक का इस्तेमाल करना आपके लिए सेफ़ नहीं है क्योंकि इसके अंदर जो है वो काफ़ी सारे कोलेस्ट्रॉल होती है, चिकनाई काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है इसमें। या अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं doctor Sadia Alvi and welcome to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज हम बात करेंगे pregnancy में केक खाने के हवाले से कि केक खाना pregnancy में कैसा है और कौन कौन सी टाइप्स का जो केक है वो आप खा सकती हैं। अगर आप pregnancy में केक खाती हैं तो आपकी हेल्थ के ऊपर क्या असरात पड़ते हैं। Pregnancy में केक का खाना जो है वो सेफ़ नहीं है कि क्योंकि इसको हम फास्ट फूड में ही जो है वो जानते हैं। Pregnancy में केक खाने से जो आपको हेल्थ इश्यूज़ बनते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं क्योंकि केक बनाने में मुख्तलिफ़ जो फ्लेवर वो यूज़ होते हैं, कलर का इस्तेमाल होता है, मक्खन या जो क्रीम है उसका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है, मैदा इस्तेमाल होता है। तो ये सारी चीज़ें आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह होती हैं। Pregnancy में केक का इस्तेमाल करने की वजह से आपके अंदर जो टाइप टू डायबिटीज़ है उसके ख़तरात बढ़ जाते हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल आपका बढ़ जाता है, दिल के अमराज आपके बढ़ जाने के ख़तरात काफ़ी ज़्यादा होते हैं, ब्लड प्रेशर का हाई हो जाना और pregnancy में आपका जो वज़न है वो ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपकी जो नॉर्मल डिलीवरी है वो होने में काफ़ी ज़्यादा जो है वो परेशानी होती है, फिर आपको सिज़ेरियन सेक्शन की तरफ जो है वो जाना पड़ता है। तो कोशिश आपने ये करनी है कि हमल के दौरान केक आप ना खाएं तो ही आपके लिए बेहतर है, आपके लिए सेफ़ है। और स्पेशली वो ख़वातीन जिनके अंदर डायबिटीज़ है, जिनका ब्लड प्रेशर है, इसी तरह जिनका मोटापा बहुत ज़्यादा है, तो वो बिल्कुल भी pregnancy में केक ना खाएं, उनके लिए जो है वो सेफ़ नहीं है। वो ख़वातीन जिनको ये मसाइल नहीं है, फिर भी आप जो है अगर आपका बहुत ज़्यादा दिल करता है तो आप एक छोटा सा जो टुकड़ा है वो केक का ले सकती हैं, वो भी बहुत कम, लेकिन कोशिश करें कि उसके अंदर क्रीम जो है वो शामिल ना हो। और ख़ुद घर में जो आप एक जो फ्रूट केक है बना हुआ आप इस्तेमाल कर सकती हैं, क्योंकि उसके अंदर जो है वो एग इस्तेमाल किया जाता है, उसके अंदर कोई जो क्रीम है या जो मलाई है वो इस्तेमाल नहीं की जाती, जिसकी वजह से उसके अंदर फ़ैट कम होते हैं, तो वो आपके लिए थोड़ा सा सेफ़ है, वो आप खा सकती हैं। इसी तरह जो चॉकलेट वाला जो केक है वो आप थोड़ी सी क्वांटिटी में खा सकती हैं, उसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और उसका खाना आपके लिए थोड़ा सा सेफ़ है, लेकिन वो भी आ, कम क्वांटिटी में आप खाएं। इसी तरह आप कोशिश करें कि अगर आप ख़ुद घर में केक बना रही हैं तो वो ज़्यादा सेफ़ होता है, उसमें फिर आप ज़्यादा जो आ, क्रीम है वो आपने इस्तेमाल नहीं करनी। फ्रूट केक ख़ुद घर में बना लें या चॉकलेट वाला बना लें और कोशिश करें कि उसमें चिकनाई आप कम डालें, आर्टिफिशियल फ्लेवर उसमें ना डालें, कलर उसमें आपने जो है वो शामिल नहीं करने, और कोशिश करें कि उसके अंदर चिकनाहट की जो मिकदार है वो कम हो। और इस तरीके से जब आप केक इस्तेमाल करेंगी तो वो आपके लिए सेफ़ रहेगा। लेकिन फिर भी कोशिश ये होनी चाहिए कि कम से कम इस्तेमाल करें ताकि आपकी pregnancy का जो सफ़र है वो हेल्दी रहे और सेहतमंद रहे और ये जो पूरी जर्नी है वो ये अच्छे तरीके से रहे। क्योंकि अगर आपके अंदर मोटापा होगा, आपके अंदर अगर डायबिटीज़ होगी तो आपका जो आने वाला बच्चा है वो भी आ, उसका भी वेट काफ़ी बढ़ा हुआ होगा और उसके अंदर भी डायबिटीज़ टाइप टू होने के जो चांस है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो बढ़ जाते हैं। तो I hope कि आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी। वीडियो को आपने लाइक कर देना है, चैनल को भी आपने सब्सक्राइब कर लेना है ताकि मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। Thanks for watching.